हेलो दोस्तों, आज हम एक बहुत ही विशेष संकल्पना का अध्ययन करने वाले हैं, मीन्स हम समझने वाले हैं। उस संकल्पना का जापान की संस्कृति से लगाव है। जापान की संस्कृति में इस शब्द को बहुत ही ज़्यादा मानी दिया जाता है, लेकिन एक तरह का जिनोफिलिया हमको हो गया है। जिनोफिलिया का मतलब होता है कि whatever is foreign we are greatly inclined to. जो भी फॉरेन होता है, यूरोपियन होता है या परकीय होता है, उसकी तरफ हमारा ज़्यादा झुकाव नज़र आता है। और बहुत बार आजकल तो ये फैशन बन चुका है कि जब भी कोई इन्वेंशंस होते हैं, कोई फ़लसफ़ा होता है, उसका कनेक्शन हम अपनी भाषा के साथ, अपनी संस्कृति के साथ, अपनी सभ्यता के साथ और अपने देश के साथ जोड़ने का प्रयास करते हैं। और ये प्रयास बिल्कुल गलत भी नहीं है, क्योंकि किसी भी चीज़ को हमारी ज़िंदगी के साथ, हमारे समाज, संस्कृति, सभ्यता और देश के साथ जोड़ना गलत नहीं हो सकता है। लेकिन सिर्फ जोड़ देने से काम नहीं होता है। क्या सही में ऐसी सभ्यता, ऐसी संस्कृति का हम प्रतिनिधित्व करते हैं, रिप्रेजेंटेशन करते हैं या नहीं, इसका भी आ, विचार होना चाहिए। तो आज हम देखेंगे कि जापान में कुछ ऐसे शहर है, कुछ ऐसे गांव हैं जिसमें लोग सौ से ज़्यादा साल ज़िंदगी जीते हैं और ना सिर्फ जीते हैं लेकिन इस ज़िंदगी को बड़ी ही खुशी से, खुशहाली से, प्यार से, भाईचारे से, स्वतंत्रता से और हेल्दी रहकर जीते हैं। तो उनके हेल्दी रहने का, उनका खुश रहने का रहस्य किस चीज़ में छुपा है, इसको लेकर बहुत सारा रिसर्च हमेशा से हाँ, चलते चला आ रहा है। और इसी रिसर्च का नतीजा बोलकर आज हम देखेंगे एक टर्म। इस टर्म को खोजा है दो लोगों ने। उन दो लोगों का नाम है Hector Garcia and Francesc Miralles. इन्होंने जापानी जो लोग हैं और oshimi oshimi गांव में रहने वाले जो लोग हैं, इनके हंड्रेड ईयर्स से ज़्यादा जीने के रहस्य को जानने की कोशिश की और इस कोशिश में उन्हें एक वर्ड मिला। उस वर्ड का नाम है इकिगाई। और इसके ऊपर एक किताब भी बनी, बहुत सारी भाषाओं में इस किताब का ट्रांसलेशन भी हुआ। और इसी के साथ साथ okinova जो शहर है, जो गांव है, इसमें बहुत सारे लोग, मीन्स 24.99% लोग सौ से ज़्यादा ज़िंदगी बड़ी आसानी से कैसे जी लेते हैं, इसके बारे में जब खोजबीन हुई तो उन्हें एक बात मिली कि उन लोगों में जब वो सवेरे नींद में से उठते हैं तो इस नींद में से उठने के बाद उनके उठने का उद्देश्य बड़ा ही स्पष्ट है कि हम नींद में से क्यों जाग रहे हैं।
हमें नींद में से क्यों जागना चाहिए, अब नींद में से जागने के बाद हमें क्या काम खुशी से करना है, ये उनकी खुशी का बहुत ही बड़ा रहस्य माना जाता है। फिर इसमें बहुत सारी प्रेरणा हो सकती है, उनका बिजनेस हो सकता है, उनका हॉबीज़ हो सकती है, इंटरेस्ट हो सकता है, उनका एक इसेंस हो सकता है, उनका स्वभाव हो सकता है, ऐसी बहुत सारी बातें उसमें हो सकती है। नेशनल ज्योग्राफिक चैनल के जो रिपोर्टर हैं उनका नाम है डैन ब्यूटेनर, और डैन ब्यूटेनर ने भी जापानी लोग बहुत ज़्यादा तौर पर आ, क्यों ज़्यादा बड़ी ज़िंदगी जीते हैं, हंसी खुशी वाली ज़िंदगी जीते हैं, इसकी जब खोजबीन की तो उन्होंने इस बात को ढूंढा कि जापान में रिटायरमेंट नाम का कोई शब्द ही नहीं है। मीन्स रिटायर होना है, एक उम्र के बाद रिटायर हो जाना है, ये बात ही नहीं है। उनके जीवन का उद्देश्य बहुत ही ज़्यादा स्पष्ट है। अब आप सोचेंगे कि मैं आपको ये सारी बातें क्यों बता रहा हूँ, तो जैसे कि मैंने वीडियो के शुरुआत में ही कहा था कि हम हर फॉरेन की बात को हमारी ज़िंदगी से, हमारे इतिहास से, हमारी सभ्यता से, हमारी संस्कृति से, हमारे देश से, हमारे रिलीजन से, हम जिनमें श्रद्धा रखते हैं उनसे जोड़ने का काम करते हैं। हाँ दोस्तों, जापानी लोगों की ज़िंदगी में आई हुई खुशहाली का बहुत सारा रहस्य उन्होंने अपनाए हुए तत्व ज्ञान में ही है। और आपको जानकर हैरानी भी होगी और खुशी भी होगी कि ये तत्व ज्ञान हमारे देश से जाता है, भारत देश से जाता है। भारत देश से कैसे जाता है कि जापान ने बुद्धिज़्म का स्वीकार किया और बुद्ध का उनके अंतिम समय में जब उनसे कहा गया कि आप कोई संदेश दे दो, आप हमारा कोई वारिस चुन लो, आप धम्म का कोई वारिस चुन लो, तो भगवान बुद्ध ने साफ मना कर दिया। उन्होंने कहा कि ऐसे धम्म का जो धर्म कहा जाता है तो बुद्ध ने उसे धम्म कहा, तो इस ऐसे धर्म धम्म का कोई वारिस नहीं हो सकता है। धम्म के जो मूल तत्व हैं, ये मूल तत्व ही उस धम्म को बचाए रख सकते हैं, ना कि कोई वारिस। फिर भी आनंद ने बहुत ही ज़्यादा जोर देकर बात करने पर भगवान बुद्ध ने अंतिम संदेश में ये बात कही थी कि हमेशा काम करते रहो। तो ये हमेशा काम करते रहना चाहिए। यही संदेश जापानी लोगों के बहुत सारे गांव में, बहुत सारे शहरों में अपनाया गया है और इस अपनाए गए संदेश को बड़ी स्पष्ट तौर पर उन्होंने उद्देश्य मान लिया है कि जब तक हम मर नहीं जाते तब तक हम बिना रिटायर हुए काम करेंगे और उस काम का उद्देश्य बहुत ही ज़्यादा स्पष्ट होगा। और इसी उद्देश्य को जापान में इकिगाई कहा जाता है।
इस इकिगाई को समझने के लिए हमें और थोड़ा आगे बढ़ना पड़ेगा। हम इसकी एक सीरीज के तौर पर देखेंगे और इस सीरीज में हमें देखने मिलता है कि इकिगाई के साथ और एक शब्द आता है। मीन्स मेरा एसेंस क्या है, what is the essential thing in me, मेरे अंदर ऐसी कौन सी बात है जो मुझे जिंदा भी रखती है और खुश भी रखती है। तो मेरा आ, सपना हो सकता है, मेरा कोई बिजनेस हो सकता है, मेरी कोई महत्वाकांक्षा हो सकती है, मेरे जीने का तरीका हो सकता है, मेरा स्वभाव हो सकता है। ये सारी बातों में से कोई एक बात मेरा एक बहुत ही इसेंशियल एलिमेंट होगा और इस इसेंशियल एलिमेंट को माना जाता है इकिगाई। इसके साथ साथ उनके बहुत ही आ, खुश रहने के रहस्य को इकिगाई के साथ साथ मानने की आ, जानने की कोशिश की गई तो उसमें एक और वर्ड सामने आ गया, उसका नाम था इचारिबो चोड़े। इचारिबो चोड़े का मतलब होता है कि जब भी आप किसी से भी मिलो, जान पहचान वालों से मिलो या अनजान लोगों से मिलो, तो आपको उनसे मिलते हुए एक आ, अपनापन, एक भाईचारा, एक दोस्ताना रखना पड़ेगा। फिर मैं आपसे कह देता हूँ दोस्तों कि ये बात डायरेक्टली बुद्धिस्ट फिलॉसफी में से आती है कि बुद्ध ने कहा था कि मेत्ता भावना, मैत्र भावना, दोस्ती की भावना ही एक ऐसी चीज़ है कि जो आपको खुद से, लोगों से, समाज से, राष्ट्र से और अखिल मानव जाति से जोड़ कर रखती है और आपको खुश रखती है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारी समस्या क्या है। ये सारी अच्छी अच्छी बातें हमें पता है, लेकिन हम इस तरीके के बाइनरी अपोजिशन में चले गए हैं कि हमें ये सारी अच्छी बातें पता होने के बावजूद भी हम एग्जैक्टली उल्टा काम करते हैं। जैसे सवेरे उठते ही साथ आपके जीवन जीने का कोई उद्देश्य होना चाहिए, कोई काम का उद्देश्य होना चाहिए। ये सही बात है, आपको भी पता है, मुझको भी पता है, लेकिन हम बहुत ही नाखुशी से सुबह नींद में से उठते हैं। एक दूसरा, हमें पता है कि सबके साथ अगर प्यार का, दोस्ती का, भाईचारे का रिश्ता होता है तो हम बेहतर ज़िंदगी जी सकते हैं, लेकिन एग्जैक्टली बहुत बार देखा जा रहा है कि हम ऐसे भाईचारे का, दोस्ती का और प्यार का रिश्ता सभी के साथ ना रखते हुए हमारे बहुत ही छोटे-छोटे जो नैरेटिव्स है वो कभी जात को लेकर होते हैं, कभी धर्म को लेकर होते हैं, कभी आर्थिकता को लेकर होती हैं, कभी ज्ञान को लेकर होते हैं, कभी हमारे गांव को लेकर होते हैं, शहरों को लेकर होते हैं। ऐसे छोटे-छोटे नैरेटिव्स में हमने लोगों से आ, दूरी बना ली है। हमने भाईचारे के बहुत ही बड़े मूल्य को खो दिया है, हमने दोस्ती के बहुत ही खास मूल्य को खो दिया है। इसका मतलब यह है कि हमने बहुत छोटी चीज़ पाने के लिए, छोटी मूल्य की चीज़ों को पाने के लिए जो बड़ी मूल्य की चीज़ें हैं उनको खो दिया है। अगर आप भी चाहते हो कि आप एक बहुत ही लंबी ज़िंदगी खुशी से जिए, बिना रिटायर हुए जिए, तो आपका भी कोई ना कोई इकिगाई होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे मेरा इकिगाई है कि मैं अच्छी राइटिंग करना चाहता हूँ, अच्छी फिल्में बनाना चाहता हूँ, अच्छी गज़लें लिखना चाहता हूँ, अच्छी पोइट्री लिखकर दुनिया तक पहुँचाना चाहता हूँ। मैं दोस्तों से मिलना चाहता हूँ, मैं मेरी फैमिली के साथ अच्छे से रहना चाहता हूँ, मैं हमेशा हमेशा चौबीसों घंटे काम करना चाहता हूँ। तो ये मेरा इकिगाई है। जैसे मैं सवेरे उठता हूँ और आँख खुलते ही मेरे सामने पहला काम, पहली बात ये होती है कि आज मेरा पूरा काम क्या है, दिन भर में मैं कौन-कौन से काम करने वाला हूँ। तो जैसे ये मेरा इकिगाई है और इस काम में से मुझे मिलेगा क्या, तो इसी तरीके से आपका भी कोई इकिगाई होना चाहिए, ज़रूर होना चाहिए। इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे इकिगाई इस जापानी संकल्पना से जुड़ी हुई बहुत ही प्यारी छोटी-छोटी बातें जो आपको, मुझको, हम सभी को बहुत ही खुश, खुशहाल और ज़्यादा सालों तक जीने के लिए प्रेरित करती रहेगी। तो अगर आपको ये बात अच्छी लगती है तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको इकिगाई से जुड़े हुए बहुत सारे वीडियोस आप तक पहुंचाने में मुझे मदद हो जाएगी। Thank you very much.